वो सब गाइस, उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे, लेकिन कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं आप लोग कैसे हैं। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का वीडियो हम लेके आए हैं आपके लिए Royal Enfield hunter 350 से रिलेटेड। हमारे प्रीवियस वीडियोस में काफ़ी मैसेज आ रहे थे कि आपने hunter ही क्यों चूज़ किया, इसके रेंज में बाकी भी बाइक्स थी, या आपका जो एक रीज़न होता है आपने इस Bike को क्यों चूज़ किया, इसमें क्या ऐसा खास दिखा आपको। तो आइए हम बताते हैं इसके कुछ खास बातें जिसके लिए हमने इसको चूज़ किया। तो सबसे पहला आप देख सकते हो इसका जो मेरा पहला रीज़न था इसको बाइक करने का वो है इसका लुक। आप देख सकते हैं इसका लुक कितना प्यारा है, बिल्कुल ऑसम। इसको आप देख सकते हो, आप इसको फील कर सकते हैं चलाने के बाद, ये बिल्कुल स्पोर्टी लुक दिया है। और देख रहे हो Bike कितनी भरी हुई लग रही बिल्कुल भी। आपको वॉक अराउंड दे देता हूँ, देखिए आप आगे से भी देख सकते हैं इसका लुक काफ़ी प्यारा है। हालांकि मैंने इसका लाइट का मॉडिफिकेशन किया हुआ है, उस पर ध्यान मत दीजिएगा क्योंकि वो मॉडिफाइड लाइट है, आगे की थार लाइट लगवाया मैंने, उसके बारे में अलग वीडियो लेके आऊँगा। और आपने इसका लुक देखा और इसका कलर कॉम्बिनेशन, इसमें इसका कलर वाइट और ब्लू का आप कलर कॉम्बिनेशन देख सकते हो कितना प्यारा लग रहा है। तो इसका जो पहला रीज़न था मेरा ये Bike लेने का, ये देखने के बाद ये मेरे को काफ़ी पसंद आई क्योंकि इसका कलर कॉम्बिनेशन और लुक मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और उसके बाद हम आपको अगला जो अपना रीज़न है वो आपको शेयर कर रहे हैं। और मेरा जो नेक्स्ट रीज़न है वो है इसका pickup. अगर आप इसको ड्राइव करेंगे आपको पता ही नहीं चलेगा आप Royal Enfield में कोई किसी क्रूज़ Bike को ड्राइव कर रहे हो। अगर आप इसको ड्राइव करोगे तो आपको बिल्कुल स्पोर्टी लुक समझ आएगा, स्पोर्टी फील समझ आएगा, क्योंकि इसका आप लुक पीछे से देख सकते हो, बिल्कुल स्पोर्टी लुक देने का ट्राई किया है। और इसका pickup तो काफ़ी शानदार है। इस Bike को मैं थर्ड गियर में 105 तक लेके गया हूँ। थर्ड गियर में 105 तक Royal Enfield, मतलब आप समझ सकते हो कि उसने इसमें pickup कितना अच्छा दिया है। बिल्कुल स्पोर्टी फील देगा आपको अगर आप कहीं भी चल रहे हो तो। और इसका pickup तो कतई जहर है। अगर आप निकलोगे रोड पे या हाईवे पे तो आपको फील आएगा कि हाँ मैं कोई स्पोर्ट Bike चला रहा हूँ, ना कि कोई क्रूज़ Bike चला रहा हूँ। और अगला टॉपिक मैं बता रहा हूँ आपको, जो मेरा रीज़न था इसको बाइक करने का वो है इसका Average. अभी हम Average टेस्ट का वीडियो नहीं लेके आए हैं, हालांकि हम इसको रेगुलर बेसिस पे चला रहे हैं तो हमें पता है इसका Average काफ़ी अच्छा है। हमने इसको हाईवे पे 34 का निकाला है, 35 का निकाला है, और सिटी राइड भी हमने की है इससे। सिटी में हमको ये आराम से 30 के आसपास दे देती है। तो एक रीज़न ये भी था कि हमने इसको बाई किया क्योंकि 350 cc का इंजन है और इसमें Average अगर 30 प्लस मिल रहा है और हाईवे पे 34 प्लस मिल रहा है, तो ये काफ़ी बड़ी चीज़ होती है क्योंकि 350 cc का इंजन काफ़ी बड़ा इंजन होता है और उसमें अगर आपको इतना बेहतरीन Average मिले और साथ में आपको इसका pickup मैंने बताया है कि कितना शानदार pickup है, और pickup के साथ अगर आपको Average मिले और लुक तो कतई ज़हर आप देख ही सकते हो। तो इसलिए इसका एक ये रीज़न था मेरा कि हाँ इसका Average भी अच्छा है करके, इसलिए इसको मैंने बाई किया। तो अगला जो मेन रीज़न है इसको बाई करने का मेरा, वो है इसका प्राइस सेगमेंट। तो अगर आप 2 लाख के रेंज में आपको 350 cc का इंजन मिल जाए, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है आपके लिए, क्योंकि 2,15,000 इसका मैं रोड प्राइस बता रहा हूँ बनारस में, बाकी जगह का थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन मैं बनारस से लिया हूँ इस Bike को, तो मैं बनारस की प्राइस बता रहा। तो यहाँ पे 2,15,000 की मैंने इसको बाई की है। तो इस रेंज में मेरे को 350 cc का इंजन मिला और साथ में इतना अच्छा लुक और pickup आप जानते ही हो। तो ये एक मेरे को बहुत अच्छा लगा कि हाँ बजट फ्रेंडली है सबके लिए, इसको कोई भी अफोर्ड कर सकता है, अफोर्डेबल Bike है, एक मिडिल क्लास फैमिली के लिए अच्छी Bike हो सकती है ये। क्योंकि अगर आप सोच रहे हो 350 cc की Bike लेने के लिए, अगर आप इसको छोड़ किसी और में घुसेंगे तो वो 2.5 लाख या उससे ज़्यादा की ही पड़ेगी आपको। तो इस प्राइस सेगमेंट में मुझे ये Bike काफ़ी अच्छी लगी। अगला जो रीज़न है इसको बाई करने का वो है इसका एग्जॉस्ट। एग्जॉस्ट का साउंड इसका काफ़ी प्यारा है, क्योंकि अगर आप बाकी कोई भी Bike ले रहे हो, अगर आप साउंड के दीवाने हो तो आपको एग्जॉस्ट चेंज करवाना पड़ता है, लेकिन इसका साउंड मुझे काफ़ी प्यारा समझ में आया अभी तक, और वो मैं आपको अभी सुना देता हूँ। एक मिनट, देख सकते हैं,
Bike ऑन कर रहे हैं।
देख सकते हैं कितना प्यारा आवाज़ दे रहा है। मतलब इसमें मॉडिफिकेशन की ज़रूरत ही नहीं है, काफ़ी प्यारी आवाज़ है इसकी। थोड़ा थ्रॉटल दे देता हूँ इसको। तो ये एक मेरा मेन रीज़न था इसको बाइक करने का, क्योंकि इसका साउंड जो है वो काफ़ी बेहतरीन है, इसमें मेरे को मॉडिफिकेशन की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी। ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी को दबाना ना भूलें, क्योंकि हम रेगुलर बेसिस पे ऐसे Bike से रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं आपके लिए। Thank you for watching my videos.